तो गाइस E C S T ten का सबसे बड़ा लीग और सबसे अच्छा लीग माल्टा टी टेन। तो चलो उसका आज फर्स्ट मैच है GZZ vs MTD के बीच में। और ये टी टेन बहुत ही अच्छा है क्योंकि भाई देखिए इंटरनेशनल बॉलर जैसा प्लेयर इनको इस पर आपको देखने को मिलेगा। अभी जो टी टेन चल रहा है उस पर आपको देखने को मिल रहा है कि भाई catch drop, wide ball, no ball ऐसा बहुत देखने को मिल रहा है, जिसमें से catch drop, wicket keeper ball नहीं पकड़ पा रहे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। ये टी टेन इंटरनेशनल लेवल का टी टेन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा टी टेन है। और अगर आपके पास नॉलेज ना होगा तो आप एक तरफा लॉस कर सकते हो, ठीक है। और भाई आज ग्रैंड लीग जीतने के लिए सबसे आसान होगा, इसलिए भाई सभी आज क्या करेगा जिनके पास नॉलेज नहीं होगा, 80% 90% वाला सिलेक्शन बेसिक टीम बना के आएगा, इजीली लॉस करेगा। और अगर आपके पास नॉलेज होगा तो आप भाई 5% वाला प्लेयर लेने के लिए भी हिचकिचाहट नहीं होगा, और आप चाहो तो उसको एज अ कैप्टन वाइस भी दे सकते हो। लेकिन जिनके पास नॉलेज नहीं होगा वो तो लेगा ही नहीं, और कैप्टन वाइस का तो छोड़ो। तो ये अगर खेल जाएगा या फिर इसका जो रिकॉर्ड है उस अनुसार अगर ये खेलेगा तो आपको एक तरफा ग्रैंड लीग या सिंगल लीग जितवा देगा। तो वीडियो को पूरा देखो, मैं डिटेल्स में बताने की कोशिश करूंगा। और इस वीडियो में भाई 500 रुपीज़ का गिव अवे, 500 क्या करना होगा आगे मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। और भाई उसके पहले एक बात बता दूं, अगर टेलीग्राम से अभी तक जुड़े नहीं हो तो बहुत ही बड़ा गलती कर रहे हो, ठीक है। आफ्टर लाइनअप जो फाइनल टीम वगैरह लाइनअप सब कुछ टेलीग्राम में दिया जाता है, पिच रिपोर्ट, फाइनल लाइनअप सब कुछ टेलीग्राम में शेयर कर दिया जाता है। और टी टेन में भाई फाइनल आफ्टर लाइनअप जो फाइनल ऑफिशियल लाइनअप आता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि टी टेन में जो ऊपर वाला बैट्समैन और जो बॉलिंग करता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कल इंडिया वाला मैच भी वन साइडेड विनिंग हुआ है, तो भाई इसी तरीके से आपको विनिंग मिलेगा टेलीग्राम पे। टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना, लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यूट्यूब कमेंट सेक्शन में पिन करा मैसेज भी आपको दिख जाएगा। और अगर आपने ज़िंदगी का सारा लॉस कवर करना है तो जुड़ जाना, ठीक है। तो चलिए गाइस मैच के बारे में आपको बताता हूँ। तो ये मैच होने वाला है मार्शा स्पोर्ट्स क्लब माल्टा में। वेन्यू रहने वाला है, सॉरी वेन्यू तो ही रहने वाला है। एवरेज इसको यहाँ पे 65 टू 75 होता है। बॉलिंग फ्रेंडली वेन्यू है और पेसर को थोड़ा बहुत मदद है, और बैटिंग जो फर्स्ट करते हैं उनका विनिंग चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा रहता है इधर। गोजो जालमी की जो टीम है इनके तरफ से भाई इस बार न्यू ऐड हुआ है ये स्क्वाड, और इनके तरफ से बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो अभी तक टी टेन या फिर कोई भी मैच ऑफिशियली नहीं खेला है, ठीक है। अगर मुझे मिल जाएगा इनका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। अभी मुझे बस 6 या 7 प्लेयर का रिकॉर्ड मिला है जिनका मैं आपको बताता हूँ, और उन प्लेयर का रिकॉर्ड भाई कहीं पे भी नहीं मिला है, ठीक है, कहीं पे भी गूगल पे मुझे कहीं पे भी नहीं मिला है। अगर मिल जाएगा मैं आपको शेयर कर दूंगा। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं जीशान खान, इस टी टेन में थर्टी वन मैच में सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सिक्स ट्वेल्व आने ऊपर आता है बैटिंग करना तो इंपॉर्टेंट होगा। महबूब अली 14 मैच में ट्वेंटी सेवन ओवर डाल के 7 wicket plus one ninety two run, batting में दोनों करके देखा 3 या 4 नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, साथ ही साथ भाई 2 ओवर कंफर्म बॉलिंग करेगा, तो एज अ कैप्टन भाई इसका भी अच्छा ऑप्शन है। ग्लेन तवीला 8 मैच में 9 ओवर डालकर 3 विकेट इसके नाम है। फजील रहमान ग्यारह मैच में अठारह ओवर डालकर तीन विकेट इसके नाम है भाई, ये दो ओवर कर सकता है, ठीक है। फैजुल्ला पाँच मैच सेवेंटी सेवन ऊपर वाला बैट्समैन है तो इंपॉर्टेंट होगा। अब्दुल कदीर दस मैच में सिक्सटी वन रन प्लस तीन ओवर डालकर तीन विकेट उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। अब्दुल अनवर एक मैच में एक रन। आफिफ बिलाल क्लब कंट्री में एक मैच में तेरह रन। बिलाल खान जो कि भाई एक इंटरनेशनल बॉलर है, आपको पता है इनका रिकॉर्ड। अभी देखने वाले बात होगा कि भाई ये ऊपर बैटिंग करने आएगा या फिर नीचे ही बैटिंग करेगा, ठीक है। फिर भाई फारूक मुगल, इजाज अहमद, मजीद जावेद, माइकल दास, रियाज अशरफ, साहब खान, शाकिर अफरीदी। भाई इनका रिकॉर्ड अभी तक मुझे कहीं पर भी नहीं मिला, इतना मिला है भाई right hand batsman, right hand batsman, right hand batsman and spin, Michael Das right hand batsman, Riaz Ashraf right hand batsman spin, Sahab Khan right hand batsman, left hand first bowler Shakir Afridi. तो भाई इनका रिकॉर्ड तो नहीं मिला, अगर मिल जाएगा मैं आपको टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। तो इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट अभी के लिए कौन कौन है, जीशन खान, महबूब अली, ग्लेन ताविला को भी ले, ले, लेके जा सकते हो। फजील रहमान आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, दो ओवर करेगा। फैजुल्ला पाँच पाँच सेवेंटी सेवन रन, और, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी मुझे दिख नहीं रहा है, तो चार पाँच प्लेयर इंपॉर्टेंट नहीं, ऐसे ही पाँच प्लेयर लेके चलना या फिर चार को भी ले सकते हो। और इनका रिकॉर्ड अगर मुझे मिल जाएगा, मैं आपको जो मैं लाइव सेशन करूंगा यूट्यूब में, मैं लाइव करता हूँ टी टेन मैच शुरू होने से एक या डेढ़ घंटा पहले, अगर उसमें मुझे मिल जाएगा उसमें मैं आपको बता दूंगा, तो तब एक्टिव रहना चैनल में, ठीक है, टेलीग्राम चैनल में अपडेट दे दूंगा। तो और एक जो एक टीम है मटर डी ई आई, इनका भाई लास्ट पाँच मैच में तीन मैच जीत के आ रहा टी टेन में, और इनके स्क्वाड में सैमुअल स्टेनलेस भाई बहुत ही तगड़ा प्लेयर है, बहुत ही तगड़ा, ठीक है, खेलेगा तो एक तरफा आपको लेके जा सकता है मैच को। 47 मैच में nine hundred sixty nine run, nineteen over डाल के चौदह विकेट इसके नाम है। बेसिकली बैटिंग करता है, बहुत ही तगड़ा बैट्समैन है, ये बात ध्यान में रखना। अजीम साथी बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगा आपको, बैटिंग ऊपर करके देगा, साथ ही साथ बॉलिंग भी आपको एक या दो ओवर करके दे सकता है, इंपॉर्टेंट होगा। सैम एक्विलिना 25 मैच में 85 रन, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। माइकल नजीर 26 मैच में 224 रन प्लस 36 ओवर डालकर 17 विकेट, इंपॉर्टेंट होगा भाई। बॉलिंग बैटिंग ये भी दोनों करके देगा, चार या पांच नंबर पर बैटिंग करने आता है, साथ ही साथ बॉलिंग भी आपको करके देगा, इंपॉर्टेंट होगा। अरशद मोहम्मद तीन मैच में सात विकेट इस टी टेन में, देख सकते हो इसका रिकॉर्ड, तीन मैच में सात विकेट, कितना अच्छा बॉलर है ये, ये भी इंपॉर्टेंट होगा। सी यूनोस 24 मैच में 252 रन, एक ओवर डाल के एक विकेट, बेसिकली बैटिंग करता है, ऊपर आएगा फिर इंपॉर्टेंट होगा। एस पटेल 18 मैच में 231 रन, भाई इनके टीम में जितने भी प्लेयर है बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। फैजल नईम 17 मैच में 26 ओवर डालकर 19 विकेट इसके नाम है, विकेट टेकर बॉलर है, अगर दो ओवर करेगा कंफर्म आपको लेना है इसको। मुथु कुमारन 26 मैच में 30 ओवर डालकर 19 विकेट इसके नाम है, ये भी पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, हर मैच में दो ओवर नहीं करवाता है, ठीक है। मोहम्मद जुबैर 15 मैच में आठ ओवर ही किया है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सागर आरिफ इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, 9 मैच में 15 ओवर डालकर 4 विकेट इसके नाम है, तो भाई दो ओवर ये कर सकता है अगर खेलेगा तो।
पिंटू घोष 11 मैच में 20 ओवर डाल के 12 विकेट इसके नाम है, तो ये भी भाई दो ओवर करता है अगर खेलेगा तो। जैकब रेंसी जैकब 12 मैच में 20 ओवर डाल के 9 विकेट, तो इसके पहले जितने भी मैचेस खेला है दो बार इसने किया है, तो इंपॉर्टेंट होगा अगर खेलेगा ये भी तो। नवीद, नवदीप गिल एक मैच ही खेला है, 12 रन किया है। और इन चार पांच प्लेयर का रिकॉर्ड भी मुझे अभी तक मिला नहीं है, मैं आपको मिल भेज दूंगा अगर मिल जाएगा तो। तो यह इंपॉर्टेंट प्लेयर अभी के लिए कौन कौन सा है? सैमुअल स्टेनलेस, अजीम साथी और माइकल नजीर, अरशद मोहम्मद, सी उन्नीस के साथ आप चाहो तो जा सकते हो। अदरवाइज श्रीजय पटेल आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, बढ़िया रिकॉर्ड है। फाइजल नाइम ये भी दो ओवर करता है और आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा यहाँ से सागर अरीफ, पिंटू घोष। तो ये सब में अगर कोई भी खेलेगा इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। कैप्टन वाइज अगर आपको इसमें किसको देना है, अजीम साथी आपके लिए कैप्टन वाइज का अच्छा ऑप्शन है। स्टेनलेस भी आपको कैप्टन वाइज का अच्छा दावेदार रखता है। माइकल नाजिर एक बेस्ट कैप्टन वाइज ऑप्शन है और, और ज़्यादा अभी के लिए मुझे सेफ कैप्टन वाइज नहीं दिख रहा है। और इनके तरफ से भाई कैप्टन वाइज का ऑप्शन बिलाल खान भी है अगर खेलेगा तो। अदरवाइज अगर अभी जो टी टेन में खेला है उनकी तरफ से अगर देखा जाए तो महबूब अली भी आपके लिए एक कैप्टन वाइज का अच्छा ऑप्शन होगा, ठीक है। सिंगल लीग के लिए फाजिल रहमान को तो ड्रॉप करना मत भूलना, दो बार कंफर्म करेगा। तो लगभग सारा प्लेयर के बारे में मैंने बता दिया, जिनके बारे में नहीं बता पाया वो आगे मैं बता दूंगा टेलीग्राम में। तो अभी की क्या गिव अवे विन करने के लिए आपको क्या करना होगा? गिव अवे विन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है भाई, एक प्यारा सा कमेंट करो। अगर तुम्हारा कमेंट मुझे अच्छा लगेगा तो मैं आपको देने वाला हूँ फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिव अवे, फाइव हंड्रेड कम नहीं होता, ठीक है। तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिव अवे मैं दे दूंगा। और चलिए गाइस अभी डेमो टीम आपको मैं दिखाता हूँ। तो गाइस अभी के लिए मैंने ये टीम बनाया है, S Patel, Z Khan, S Stainless, S Sathi को रखा बैटिंग सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में F Naeem, M Nazir, M Ahmad को रखा है। बॉलिंग सेक्शन में Bilal Khan, F Rahman, Pintu Ghosh, M Ali को रखा है। यहाँ से आप देख सकते हो पिंटू घोष का सिलेक्शन अभी सात परसेंट है, एम अली का सिलेक्शन थर्टी फोर परसेंट है, ए अरशद मोहम्मद का सिलेक्शन अभी तीन परसेंट है, ठीक है। और ए सथी और स्टेनलेस का सिलेक्शन ग्यारह और अठारह परसेंट है, एस पटेल का सिलेक्शन दस परसेंट है। तो भाई ज़्यादातर प्लेयर आपको देखने को मिलेगा कम परसेंट वाला प्लेयर है। और कैप्टन एस सती को इसलिए दिया है भाई अभी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। बिलाल खान तो पता ही है भाई अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए एज वाइस कैप्टन के लिए। जेड खान, भाई जेड खान एक बढ़िया प्लेयर है, इसको भी कैप्टन मैच दे सकते हो। एम अली एक अच्छा ऑप्शन है कैप्टन मैच का, एम नजीर भी बढ़िया ऑप्शन है कैप्टन मैच का। चाहो तो आप यहाँ से एम नजीर के साथ भी जा सकते हो एज अ कैप्टन, अदरवाइज आप चाहो तो एम अली को दे सकते हो या फिर जेड खान के साथ एज अ कैप्टन जा सकते हो। लेकिन अभी के लिए मैं इस साथी के साथ जा रहा हूँ, अच्छा प्लेयर है, ऊपर बैटिंग करने आएगा, साथ ही साथ बॉलिंग आपको एक या दो ओवर करके देगा। तो गाइस ये मेरा अभी के लिए टीम है, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मिलेगा आपको आफ्टर लाइन अप टेलीग्राम में, उसका लिंक मैं आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यूट्यूब कमेंट सेक्शन में पिन करा मैसेज मिल जाएगा, तो उससे जाके आप लोग खेल लेना आफ्टर लाइन अप जो फाइनल टीम होगा। और गिव में पार्टिसिपेट करना मत भूलना, क्या करना होगा वीडियो के बीच में मैंने बता दिया है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको मिलने वाला है गिव अवे विनर को, ठीक है। क्या करना होगा वीडियो के बीच में मैंने बता दिया है। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।